हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का इथारत हिंदी एजूकेशन क्लासेज में जैसा कि आप सभी को पता है कि हिंदी टी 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 पी जी टी के लिए काफी इंपोर्टेंट प्रशन हम पढ़ रहे हैं ये क्वेशन आपके हिंदी टी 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 पी जी टी नेट आदे सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट होंगे चाहिए आप उत्राखंड हिंदी टी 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 के लिए त्यारी कर रहे हों या फिर किसी अन्य राज जी के लिए तो सभी में आपके लिए साहिक होंगे ये क्वेशन तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास को अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सिस्क्राइब जरूर कीजिएगा आज के जो पहला प्रशन है वह है कि निम्ड में से कौन सी रशना निर्मल वर्मा की है इन में से आपको निर्मल वर्मा की रशना बतानी है कि कौन सी रशना इसमें निर्मल वर्मा की जो है वो बतानी है इसके लिए राइट आंसर है option A, कववे और काला पानी, यह रशना है निर्मल वर्मा की, कववे और काला पानी, यह रशना है निर्मल वर्मा की, अगला प्रशन है, विकलांग सरद्धा का दौर किसकी रशना है, रशना का नाम है विकलांग सरद्धा का दौर, यह किसकी रशना है, option दिये गए है, यह प एह लिखते हैं ठीके विएंगात्मक निवंदकार की रूप में भी इनको जा ना जाता है तो विकलांक सद्धा का दूर इनकी वियंगी रजना है अग्ला प्रसन्य है कल सुनना मुझे कवेता संग्रह किसका है कल सुनना मुझे इसकाराई आप अंसर है किए कवता संग्र किसका है option दिए गए है right answer है इसमें option D सुधामा पांडे धूमिल की रचना है कल सुनना मुझे सुधामा पांडे धूमिल उतना वह सूरज है किसकी रचना है रचना का नाम है उतना वह सूरज है इसके लिए right answer है option अग्रवाल उतना वह सूरज है भारत भूशन अग्रवाल की रचना अगला प्रस्न है अर्धनाषवर ईपणियास किसके द्वारा लिखा गया है अर्धनाषवर यहाँ है उपणियास विदभा की रचना किसके द्वारा लिखा गया है आपको बताना है अर्ध नारिश्वर उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है राइट आंसर है विश्णु प्रभाकर ओप्सन सी विश्णु प्रभाकर के द्वारा लिखा गया उपन्यास है अर्ध नारीश्वड विश्णु प्रभाकर अगला कुश्न है निम्डे में कौन सा कविता संग्रा राजेश जोश्व का है जो कविता संग्रा राजेश जोश्व का है वह बताना है डाइट आन्सर है Austin C. दो पंक्तियों के बीच यह कविता संग्रा है राजय जोशी का दो पंक्तियों के बीज हम जो देखते हैं कविता संग्रा किसका है हम जो देखते हैं यह कविता संग्रा है बताना है किसके दोरा लिखा गया है हम जो देखते हैं कविता संग्रा इसके लिए राइट आंसर है option A मंगलेश डबराल मंगलेश डबराल की रशना है या कविता है हम जो देखते हैं अगला प्रशने है आग की हसी कविता संगरह किसके द्वारा लिखा गया है आग की हसी कविता संगरह किसके द्वारा लिखा गया है इसके लिए राइट आंसर है option D राम दरस मिस्र के दोरा लिखा गया है राम दरस यहाँ पर है राम दरस मिस्र राम दरस मिस्र की रशना है आग की हसी जो की कविता संग्रा है एक राम दरस मिस्र के दोरा लिखी गया है निवने में कौन सा कवी तार सब्तक से सम्मंदित नहीं है तारसब्तक से सम्मंधित जो कभी नहीं है वह बताना है अब यहाँ पर तारसब्तक का मतलब क्या है जो सबसे पहले प्रकासित सब्तक था वह तारसब्तक कहलाता है उसे प्रथम तारसब्तक नहीं कहा जाता है उसे केवल तारसब्तक ही कहा जाता है तो तारसब्तक से समंधित जो कभी नहीं है वह आपको बताना है और इसके लिए राइट आंसर है Option D भावानी प्रसाद मिस्र यह जो तारसब्तक के कभी नहीं है यह किस तारसब्तक के कभी है यह आपको बताना है कमेंट में कि फूल को प्यार करो पर जहरे तो जहरने दो, जीवन का रसलो देह मन आत्मा की रसना से जाने दो, पंक्ति किस रसना से पंक्ति की रसना कार कौन है? यह पंक्ति किस रसना से ली गई है? यह आपको बताना है और रसना के नाम दिये गए हैं बावरा अहेरी इंद्रधन सुरौदे हुए कितनी नाओं में कितनी वार उनमें से कोई नहीं सारी ही रसना यह अग्ये की द्वारा लीखी गई रसना हैं इसके लिए राइट आंसर है ऑप्सन ए बावरा अहेरी जो रचना है इससे ली गई पंक्ति है भीसम सहानी की निम्न में से किस रचना में 1840 से 1920 इस भी पंजाब की राजनेतिक सामाजी के अथार्त का अंकन हुआ है यह नहीं कि पंजाब में 1840 से 1920 के समय जो सामाजीक और राजनेतिक इस्तिति रही थी उस समय की सतिका वड़न हुआ है इनमें से कौन सी रचना है जिसमें हुआ है यह सारे रचनाएं हैं भीसम सहानी की कुंतो मैयादास की मारी यह मारी है ठीक है मैयादास की मारी रचना का नाम है मैयादास की मारी नीलू नीलीमा नीलो फर और तमस सारे रचनाएं भीसम सहान इस रचना में पंजाब की जो सामाजिक और राजनेतिक इस्ति रही थी उसका बढ़न मिलता है फिर है मैथिली सरन गुपत की निम्न में से कौन सी रचना इसलाम धर्म से संबंदित है जो रचना इसलाम धर्म से संबंदित है वह बतानी है हिडिंबा, नहुस, अनक, काबा और कर्बला सारी रशनाएं मैथली सरन गुपत जी की ही है तो इसलाम धर्म से सम्मंधित रशना बतानी है कौन सी है राइट आंसर है काबा और कर्बला काबा और कर्बला यह इसलाम धर्म से सम्मंधित रशनाएं थी इनकी अगला है कि मैथिली सरन गुप्त की काबी रचना अंजली और अर्ग निम्न में से किससे सम्मंधित है अंजली और अर्ग किससे सम्मंधित रचना है महत्मा गांधी से, भारतिंदु अरिश्चन से, पंडिजवालाल लेहनु से, जैसंगर प्रसाद से इसके right answer है option A महत्मा गांधी से सम्मंदित रचना है इनकी रचना अंजली और अर्ग गाता हूँ अपनी अपनी यहाँ पर लाई हो गए है तो यह लाई है गाता हूँ अपनी लाई भाशा सीख इलाहाबाद नगर में नगर से पंक्ति किस की है गाता हूँ अपनी लाई भाशा सीख इलाहबाद नगर से यह पंक्ति किसने लिखी है इसका right answer है option A हरिवन्स राई बच्चन की द्वारा लिखी गई यह पंक्ति है गाता हूँ अपनी लाई से तो हरिवन्स राई बच्चन की यह पंक्ति है मैथिली सराण गुप्ति की रशना जै भारत में कुल कितने खंडे है मैथिली सराण गुप्ति की रशना है जै भारत इसमें कुल खंडों की संख्या कितनी है बता रहा है इसके लिए right answer है option D 47 जै भारत जो मैथिली सराण गुप्ति की रशना है उसमें 47 खंड है, 47 खंड है, अगला है कि हरिवन सराई बच्चन ने निशानी मंतरन किसकी इसमरती में लिखा, हरिवन सराई बच्चन की जो रजना निशानी मंतरन है, वो हुनोंने किसकी इसमरती में लिखा है, अपनी प्रिथम पत्नी की, अपनी प्रीमी का की, अपनी अश आपनी किस रचना को कामा अधühत्म की उपाधि हैं। ौसरी ही रशना यह इस दिन करती हैहिं। इसके लिए ROIONIEC, , उप्षी को दिनकर जी के दवारा कामा अधियात्म की उपाधि रिखे भी Candace और पूली है। उर्वशी को अंग्रेजी इस question में कोई option नहीं दिया है तो इसके लिए अगला question देखते हैं कि वदन का अर्थ होता है वदन का अर्थ क्या होता है वदन लिखा हुआ है तो इसका अर्थ क्या होता है मुख होता है, शरीर होता है, पंक होता है या फिर बन होता है इसके लिए right answer है मुख वदन का अर्थ होता है मुख अगला है सर का अर्थ होता है सर का अर्थ क्या होता है तालाब, बाण, क्रपा या बगीजा इसके लिए right answer है तालाब, सर का अर्थ है तालाब option A के लिए right answer है सरकार्थ है तालाब तो इसी के साथ आज की है वीडियो यहीं पर एंड होती है मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नहीं प्रश्णों के साथ धन्यवाद